बिसमिल्ला रह्माने रहीं बिसमिल्ला रह्माने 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 रह्म रस्तकरार थे लवज गाली कवी जूट सचमिल मिलाके सभी लवज थे लवज ही लवज थे उसके चारो तरफ उसने अलफ़ाज की मौत मांगी कभी उसने अलफ़ाज को गोर में धर दिया उसको देहरा किया इनी अलफ़ाज की गुंजने उसे च्छीनी नजर इन ही अलफाज ने उसकी सांसों पे ऐसे ही वो आ गए जैसे वो आई थी मारने के लिए आज देखो जहरा इस लड़ाई में भी और इस नजम में लवज ही लवज है लवज जिन्दा रहे शायरा मर गई अदब सराय के साथ मैं हूँ अरूज जहरा और आप सुन रहे हैं अपना अदब के हवाले से बेहतरीन पसंदीदा सा प्रोग्राम अदबी मनजर नामे के अगर फिलहाल बात की जाए तो अदबी मनजर नामा इस हवाले से कराची का यूं कहिए कि खुशाइँ हो चुका है क्यूंके कई महाफिले सज रही है और खुसूसरं यह कहिए के साल का वो वक्त है जब तक दुवाम दुनिया में ही andra याफियं भी हो जाती है इसी हमाले से आज एक शायर हमारे साथ मौजूर है और ये शायर बकौल जब मीरीन से बात हुई थी तो कहने लगे कि जी मैं इतना जादा बजम वाला आदमी नहीं हूँ मैं तनहाई पसंद हूँ और अपना काम करता हूँ अजा जब मैंने मजीद इन से पूछा कि भई क्या काम करते हैं तो इतनी लंबी फैरिस मेरे पास आई कि मैंने कहा कि इनको शायद बजम का वक्त ही नहीं मिलता होगा इसी लिए जो है ये इतना ज्यादा यूं कहिए कि अपने साथ ही मसरूफ रहते हैं कभी फोटोग्राफी कर रहे होते हैं कभी नजमे कह रहे होते हैं और कभी अपना जो उनका पेशा है टेली कम्यूनिकेशन इंजिनरिंग उस हवाले से काम कर रहे होते होंगे तो बगएर आपका ज्यादा वक्त लिए हम चलते हैं अपने मेमान जनाब रजी हैदर गिलानी साहब की तरफ असलाम लेकुम रजी कैसे हैं आप कैसे मैं बिल्कुल ठीक्ता अगुदरा आप तसलीमात अच्छा जी ये बताईए कि आपके बारे में मुझे मालूम हुआ कि आप जर्मनी से आए हैं तो आप कितने अर्से बात कराची दोबारा आए हैं अब मैं करीबन दस-पंदरा साल पहले तक्दीम दोहजार साथ मेरा आफ़ी वक्त था जब मैं आया था और वो भी किसी दफ्तरी काम किये सही तो चालों पाकिस्तान के किस अलाके से हैं मेरा थालुक कश्मीर से मुझः बाद शहर से ताल कर रा TOM कश्मीर के हवाले से तो फाप सूर्थियों का स्टार अचाराइत बहुत नहीं किन है कि अवर्प जर्मनी में जbad आती है किश्मीर यही बात है वह अपनी जगह है दोनों जगय बहुत खुब्सूरत है मेरे बात है दोनों चुछ नो कुछ ऐसे से इस्तार गपाहिए जोड़ लेते हैं। अच्छे जर्मनी में कब से हैं वह करीबं तेरा साल हो गए और आच्छी बात है जिसे हम तस्वीर कशी कहते हैं कैसे इतने सारे काम हो जाते हैं असल में बात यह है कि जहन वो एक ऐसा है यह का जाए कि एक जगह उसे आराम नहीं आता तो वो इधर उधर भागता रहता है मैं रिकॉर्डिंग से पहले भी जो आप से बात कर रहा था वो यह के पुराने जमा दौरान मेडिसन के उपर भी किताब हैं और मुखतलिफ चीजें जिनके उपर म्यूजिक पर भी लिख रहे हैं और यवन यह कि जो फलस्फा है इनकी मशूर कॉमेंटरी है रस्तू के उपर हो भी है तो यह नहीं एक जगह उपर जहन का ठहरना मेरे चाल में अच्छी बात कि और वी जिस तरफ बी जहन ले घ्लाइब हो हुए जाते हैं कर दो पहुआज दो अबैब कोशिछ आ कि मुटलिफ बैब नियुआज पार व्हाईज केक्षास और फिल जाता है और रह जा जाते ही जाते हैं और जो दो आएकर भी टो आठीत के शाने में जाते हैं तो आपकी किताब भी अप्रेल में मनजर आम पर आई है इसका नाम है काल निहंग इसका मतलब क्या बना निहंग तो अमुमान हम मगरमच को कहते हैं जी जी आपने देखा भी है कि यहां जो तस्वीर है वो वेल मचली की है और अमुमान कहा यह जाता है कि घड्याल या माना जाता है उर्दू लोगत में आप कहीं भी देखेंगे तो अमुमान यही मानी आपको मिलेंगे लेकिन फार्सी के अंदर जो लव मुस्तमिल है वो आम तो पर विल मचली के लिए इस्तमाल होता है तो अगर आप देख लीजिए ऐसे अशार गालिब के जैसे वो कहते है दा में हर मौज में हलका ये सदका में नहंग देखें क्या गुजरे है कत्रेप गोहर होने तक तो अगर आप ये शेर देखें तो कत्रेप का गोहर होना मौज का होना ये जो तसावीर हैं ये तसावीर समंदरी तसावीर हैं किसी भी सुरत दल्दली तसावीर नहीं है जहां मगर मच होते हैं तो इसी तरह आप बेदिल ने भी कहा के इवन मशो अजखोहशे खुन नौशो दे दर दिल मोजी के बे गोहर नखजीदेस्ट नहांगास्ट इस शेर में भी आप देखिए मोज नहांग गोहर इस तरह के अलफाज आ रहे हैं यानि सिप्पी का होना गोहर का होना ये सारी जो हैं ये समंदरी तसावी हैं बिल्कुल सही अच्छा यहां पर मैं एक बात जरूर कहूंगी कि जिस अंदाज में आपने वो फार्सी शेर पढ़ा है वेदिल का बहुत अच्छा लगता है सुनकर जब कोई भी शायर या कोई भी शक्स जो होता है जब वो ग लेकिन यह है कि बोल लेता हूं फार्सी और इसी वज़ा से जो है कुछ दोस्त बगएरा बने इरानी दोस्त बने वहां जर्मनी में और उनसे मैंने सीखा और पिर शोक था शायरी में बगएर फार्सी के बड़ा मुश्किल होता है अगर आप पुरानी शायरी समझना चाहत तो इसी खायश के साथ मैंने इसी की मैं बात ये कर रहा था कि जो निहंग का लवज है अगर हम उसको उसकी एटिमॉलजी को देखें तो निहंग के मानी जो फार्सी मियाने का लवज है इसके मानी होते हैं ऐसा जानवर जो नीचे खींच ले तो यानि जब मैंने इस कि ये इस किताब में बेशतर नजमे जो हैं वो अदासी से भरी हुई हैं ट्राजडी से भरी हुई हैं तो जाहर है कि वो मुझे भी जो लिखने वाला है और जो कारी है दोनों को नीचे खेंचने की सलाइयत रखती है और अगरचे खायश यही है कि सिर्फ नीचे ना कि यहाए यह अंदर की तमाम बाकी नजमों की नुमाइंदा नजम है जसको मैं अभी आपके सामने पेश कर दोकर हैँ और जो क्लीशे सी बात है कि जो आर्टिस्ट होता है उसकी जो ऑरलाद की तरह होते हैं उसको उमोमान अगरचे बहुत से बच्चे यहां से किताब से ड तो मैं अगर परफॉर्म करता हूँ कभी तो आनलाइन एक अप है जिसका नाम है कलब हाउस और वहाँ पर परफॉर्म करने का मौका मुझे मिलता है तो वहाँ पर बहुत पसंद की गई तो मेरे खाल में ये नजम सुनाई जाए तो अच्छा रहेगा तो नजम का नाम है जी बलड कैंसर इसका शुरू में एक प्रोलाग है और प्रोलाग के बाद नजम है तो पेशे खितमत है ये नजम एक मरते हुए बारा साला बच्चे की दुनिया है जिसकी रगों में कीमो थेरपी के महलूल दोर रहे थे पर उसके खाबों के किरदार मरिदंग की थाप पर नाचते उस सिपा सालार भी था और एक खलाबाज भी दूर उफक पर उसकी मौत के रंग मैंने अपनी आँखों से देखे थे ये उन जमानों की दास्ता है के जब खिरद के कसीफ पंजों ने मेरे सुंबल परों में नाखों नहीं खुब होए थे उन जमानों में सपने सांपों के बिल नहीं थे अनन्द नागा की जड़ती चम्री सपूलियों का खुदा नहीं थी गगन का केसर गिदों का लुकमा नहीं बनाता हमारे सूरतगरों ने उल्टे अमीक गारों को सीध देते पलीद चमगादड़ों का चेहरा नहीं तकाता अगर्चे कैंसर के जर्दकीरे रजज़ की लह पर तिरक रहे थे मैं अपने दिल की लगाम थामे कुलाह खुद में से जांकता था सू मेरी नबजों के हिन हिनाने से जर्दकीरों में खौफ काइम था पर अचानक सफैद कोटों में बन सिरिंजों ने मेरी धरकन पेकान रखे यो तेज दाटों से मेरे कुलहे की हड़ियों में नखब लगाई के शाह पौरस के मस्थाथी ने उसकी फोजों को रोन डाला सफैद खुलियों के शाह सवारों ने शहब दुलदुल की पैरवी में सिपर उठाई नियाम से तेख को निकाला तो जर्दकीरों ने अपने नेजों पे खुनी सफ़े उठा लिये थे मैं मर रहा हूँ सिसक रहा हूँ यह मेरा बिस्तर जहां में बेसुद पड़ा हुआ हूँ मेरी चिता है सो मेरे हाथों में मेरे बालों के जलते गुच्छे हैं मेरे ढांचे के रक से आखर को देख रहें यह सियाह कपड़ों में कौन बुड़िया हैं क्या बड़बड़ा रही हैं ने उठाओ खुजूर की गुठ्रियां हटाओ यह खुणी थेले में किसका खुण है लहू के कत्रों का विर्द रोको यह विर्दांतों को काट खाते हैं और मसानों को चाप जाते हैं यह रक से आखर आखरी नहीं है मैं एक जो आला मुखी का किस्सा हूं मैं इन फिजार रजीम की ताकतों में जर्रा हूं मैं मिलकी वेकी सफैद राहूं मैं जर्द सूरज के आशियाने में रहने वाला गो जल रहा हूं जला नहीं हूं मैं मरा हूं मरा नहीं हूं अजिए विल्कुल भर पूर एक ऐसा शक्स कभी भी अपने किसी दोस्त के हवाले से फिल्हाल हम देख रहे हैं कि नौजवानों में काफी इस तरह की केसि आ रहे हैं और अपने जानने वालों से भी हम इन कैफियात को सुने हैं बाज अदाकार जो इस मोजी मर्ज से लड़ र ही तो वो एक दम उनके इंटर्व्यूस भी और यह नजम भी और विल खुसूस आपका जो अंदाज है वो बड़ा अच्छा है बड़ा खुबसूरत है कि आप एक होता है अमूमन शुरा के हवाले से कि वो कारी की सता पर आ जाता है एक शायर या कहने वाला वो होता है जो कार पर लेकर जाता है और मैं इस हacaksınार को जाता है में बड़ा घायर फोंटा और पे ले लेकर आते है है लो कारी कारी को तक में पहुंकर भूसक्रेस बहुत बड़ी कामड़ी है इसके साथ ही मुझे एक इस सवाल इस नजम के साथ ही जहन में आया कि इस जिसकी मैंने अंदास की तारीफ की उसी अंदास को आपने क्यों अपना या शुरू से ऐसे पढ़ते थे या यह किसी से इंस्पायर होके इसे देख के फिर आपने का कि नहीं इस तरीके से होना चाहिए या किसी प्रोग्राम के हवाले से कोई हिदायात मिली तो आपने का नहीं यह तो अच्छा लग है तो क्या इसके पीछे असलमें बात यह किस्सा जरा पुराना है अगर्चे तालुक हमारा सुनी मसलक से है लेकिन यह है कि हमारे वालिद जो हमें लेके जाया करते थे इमाम बारगाहों में और वहां पे हम मीरणीस के दबीर के मरसिय सुनते थे और जब वो ऐसे नहीं आट्राक्ट करता है एक मेरे लिए जजाबियत पैदा करता है तो वो मसला नजम का हमेशा यही रहा है कि नजम पढ़ने की हر तक मानी जाती है और यही कहा जाता है कि वो पढ़ी जाए वो परफॉर्म करने की चीज नहीं है तो अगर्चे मैं इस बात से काफी हद तक इत्फाक रखता हूँ लेकिन उसके बावजूद जब आप उस चीज़ को पढ़ते हैं ड्रामाई अंदाज में तो मुम्किन है कि इसमें ऐसे الفاظ होंगे जो आपको समझ में ना आए हूँ लेकिन जो अंदाज है वो आपको उस माहुल में ले जाए जहां जिस माहुल को बनाने की कोशिश की गई है सही सही बिलकुर ये अदब के तलबा तो ये बिलकुल बात जानते होँगे कि ये भी कहा जाता है कि अनीस और दबीर तो जब पढ़ते थे खुद लखनौ में तो यूं लगता था कि मनजर आपकी आँखों के सामने चल रहा है और ये बिल्कुल वाकिए आपने अगर वहां से इंस्पिरेशन ली है वहां से आपने इस चीज़ को अखिस किया है और इस उसमें हम लोगों के कुछ अलफाज से नामानूसियत जाहरेकार फर्मा है कि बावजूद ये कि आप उस महौल में चले जाते हैं लेकिन कुछ चीज़ें आपको मुकमल समझने हैं अनीस के हाम भी आपको ऐसे अलफाज मिलेंगे जो मुश्किल हैं जाहरे नजमें और अच शायरी के हवाले से आपने घजल भी कही है पाबंद और आजाद नजमे भी कही है और रुबाई पहेली में भी मुझे मालूम हुआ कि आपने कोशिश की है तो ये जो आपकी किताब है इसमें पाबंद और आजाद नजमे है और नसरी नजमे है तो बाकी चीज़ें क्यों नीज में शामिल की असलों पर देगी बात यह कि किताब की काटेगरी होनी चाहिए मेरे खाल में वो जब एक खास सिन्फ का काम एक हद तक पहुंच जाए तो बेतर है कि वो फिर शामिल किया जाए यारी पहेलियां मौझूद है लेकिर अगर मैं आट दस पहेलियां बीस पहे आम ताएगा अच्छा यहां बताते हुए मैंने एक बात कही कि पाबंद और आजाद नाजमों को तो सभी मानते हैं नसरी नजम के हवाले से अमूमन एक डायलॉग चलता रहता है अभी मनजर आम पर हमारे पास तीन बड़े शौरा जिने हम कहें नसरी नजम के हवाले से व शौरे साहिबा जो है वो बहुत अच्छी उनकी किताब भी आ चुकी है नसरी नजम पर अच्छा इप्तिदा में जो अदबी हलके थे उनका यह कहना था नसरी नजम क्या या तो नजम है या नसर है यह क्या बात हुई तो वो नसरी नजम को मानते नहीं थे अब चुँए भी थे जो नहीं मानते थे और अब मामने लगी है क法 ही और अब आपफ एद्युत्व हुआ खाल ही लोगों को नहीं मालूम लेकिन आगर जाकर मालूम हो जाएगा जैसा मुझे अभी समझने वाले नहीं यह तो मुझे सौ साल बात समझा जाएगा और मुझे किताबे लिखी गए इस पर मुझे बात याद आ रही है वो शम्सुराइमान फारुकी जाब की है कि वो एक मुकाइसा करते हैं एक बाजौख इनसान का और एक सुखन फहम इनसान का ठीक है जिसमें पूख कहते हैं कि करता है उनको जजज करता है तो जैसे जैसे हम बढ़ते हैं हम सुखन फहम होने की कोशिश करते हैं यानि ऐसी चीज सुखन फहम से मुराद एक ऐसा शखस है जो अपने जोग के खिलाफ भी चीज़ों को समझने की कोशिश करें तो मैं कोशिश ही थी अगर्चे शुरू मेरा नजम से ही रहा है और मेरा जो रिश्टा है वो अजाद नजम से बहुत कवी रहा है लेकिन यह है कि मुझे हमेशा था कि अगर ये चीज़ मुझे समझ नहीं आ रही तो मैं इसको समझने की कोशिश करू फारूकी साहब ने चार सुतून बताए हैं जिनकी बिना पर शायरी को शायरी शेर को शेर या नजम को नजम कहा जाता है यानि इन चार सुतूनों से मुराद मेरी यह है कि पहला सुतून जो है वो वजन का सुतून है दूसरा सुतून जो है वो जदलियात का सुतून है या आपकी कह लिजे कि इस्तारे का सुतून तीसरा सुतून है इजमाल क इजमाल यानि किंसाइसनेस अगर हंग्रेजी में कहें और चोथा सुतून जो है वो इभाम का है यानि उसके अंदर एक वेइनस मौजूद है तो अब ये चार चीजें जो है मिला कर नजम नजम बनती है तो मेरे जहन में ये ख्याल था अगर हम इसी मौडल को अपलाए करें नसरी नजम पर और इसमें से एक सुतून गिरा दें यानि वजन का सुतून गिरा दें तो नजम जो है वो बाकी तीन सुतूनों पर खड़ी होगी ठीक है यानि जो अमूमन माना जाता है कि नजम का जो लफज है कि उसमें नजम होता है वो नजम जो है वो वजन का नजम है ठीक है लेकिन नजम और वजन जो है वो मेरे खाल में मतरादिफ तो नहीं है एक दूसरे के तो ये चार चीज़ों को जहन में रखा जाए उनों में से एक सुतुन गिरा कर तीन को जहन में रखा जाए तो जाहर है एक एक बात समझ में आएगी कि आम नसर में और नसरी नजम में क्या फरक है वहाँ इस्तारे हैं वहाँ जैसे मैंने कहा कि कंसाइसनेस और वेगनेस के साथ बात की जाती है सही, तो अब आप कोई अपनी नसरी नजम भी जो आपके जहन में हो और आप कहें कि ये नजम सुनानी चाहिए, जो इसकी तारीफ पर मकमल अतरती हो, तारीफ तो क्या कहें, पर ये नजम है बोदा दरख्त, इस नजम का जो कांटेंट है, वो या उसकी जबान जो है, वो पं लेकिन वो बोड़ा पंजाबी, ठीक है जी, तो वो अब बीच में पंजाबी के लवज भी इस्तमाल करता है, तो ये नजम का नाम बोदा दरख्त नहीं है, बोदा दरख्त है, क्योंके पंजाबी में हम लोग दरख्त कहते हैं, तो एक शूर्द, इर्शाद, इर्शाद, मेरी वक्यों की टैनियां तोड़ रहा है, मुझ से न्याणों के जूले बनाना, या स्कूल की निक्की निक्की कुरसियां, मेरे हाथों से सालनों के डोंगे चमच, मेरे पेट से सो आगरात के रंगले पलंग, चल पा है, मुझे अंगीठी में डाल दहीं, मेरी आखें बस चैन दे, मैंने अपनी माह का रस्ता तक न है, मैं एक बोदा द्रखत हूँ, जिसे सबजा देखे ऐसी साल हो गए, माए वे माए, तेरे कैन पर मैं अपनी अंतड़ियां पहलाए, पानी नूनते जारों फुट नीचे आ गया हूँ, माए वे माए, फिकिदर जना तुने मु पूल जाएं, कवे बूख से अपने मुए साथियों के डांचों का सुखा गोश्च चाबते हूँ, कोयल मौत की तस्वी पढ़ती है माए, आए वे माए, ये किदर जना तुने मुचे, जिदर सांप, जैर की दौात में अपनी जबान डोब के शेर कहते हूँ, जिदर मच् के आंसों का खारा पानी, याद करते कश्टियां बोदी हो गई हूँ, आए, मैं उन कश्टियों से भी ज्यादा बोदा हूँ, रेत के चक्ड में जो तेरी तस्वीर बनती है, उससे हर रोज कहता हूँ, मैं इस साल के सुखे में और नीचे नी खोज सकता, असी वरे हो गए ये कहते हैं, मैं अब और नी खोज सकता माए, मुझे अपने खुशकोंटों में दाब ले, मेरे ठंडे पैर अपने गरम पेट से लगा ले, मुझे अपने बूड़े सीने में बार ले, मैं ठाक्या हूँ माए, कस्मे, मैं बहुत ठाक्या हूँ, वाँ, इस नजम की जो इस त्याराती कैفیت है, वो बहुत ही खुशूरत है और आप कई जगों पर इसे ये कहिए कि अपना रब्त महसूस कर सकते हैं, अच्छा जी नस्री नजम के हवाले से जब आपने बात की तो आपने कहा कि आपका आज़ाद नजम से रिश्टा बहुत पुराना है, तो मुझे आया कि ये तो मैंने आपसे पूछा ही नहीं कि आप शायरी कब से कर रहे हैं और शायरी करने का, ये कहिए कि ख्याल कैसे आया, खुच से महसूस हुआ या किसी ने कहा कि भई ये जरासी मौजूद हैं तो इस हवाले से जरा कुछ करो इसमें अजल में दो तीन बाते हैं, एक तो ये कि बच्पन से हमारा मेरे खांदान का तालुक रहा है शायरी से, वालत साब अजाद किश्मीर एडियो के लिए भी काम करते थे अगर चाहर डॉक्टर हैं, तो घर में मुशायरे वगएरा होते रहते थे, वालत भी शायर हैं चचा भी शायर हैं और यानि फुपियां भी शायर हैं, तो वो मामला रहा है कि शायरी जो है वो गुटी में हमें मिली है, मैंने पहला शेर बस ये दर्खास था कि कहिएगा नहीं कि क्या था वो शेर, चटी में लिखा होगा, और यानि 25-26 साल हो गए हैं शायरी करते हुए जबर दस्त और यह कि जायर इंसान आहिस्ता आहिस्ता किसी ऐसे, ऐसी सता पर पहुंचता है जहां पर वो यह कह सके कि वो किताब चाप रहा है, सही, अच्छा इस हवाले से एक और मजीद, कि अभी आपकी किताब देखते हुए मुझे इस बात का अंदाज़ा हुआ कि इसी नजमें जो तमसीली हैं और तमसीली नजमों के अंदर जो है, जो मेरा अब यह कह लिए इंफ्लूंस रहा है, वो ग्रीग ठीटर से रहा है, सही, अरस्तू के मताबिक जो हर कहानी है, उसके अंदर एक स्टार्ट, मिडल और एंड होना चाहिए, सही, ठीक है जी, तो हम उसको लेकर चलते हैं, लेकिन उसके साथ वो यह कहते हैं कि ट्राजिडी जो है, वो सबसे पावरफुल मीडियम है, क्यूंकि ये किथार्सिस क्रियेट करता है, यह वो कहते हैं कि जो पिटी और फियर जो हैं, दो ऐसे अनासर हैं, जिनको इस्तिमाल करते हुए, आप लोग से ऐसासाथ जो आपके अंदर मौजूद हैं, उन तक आपको पहुंचा दे, तो ये बीमारियां जो हैं, क्यूंकि बीमारी जो है, देखा जाए तो एक ट्राजडी ही है, और उन ट्राजडी के जरीए आप वही कितार से जेनरेट करने की कोशिश करते हैं, या एक लिस्त मै पादीर के हवाले से आपने कहा कि मेंने उनuda की तो कूह हाजर का कूई पसंदीदा शायर या कोि ऑससा शायर जिसको कि आप थिए इसे भाई, ये जो है मेरा पसंदीदा शायर है। मैंशम के शायर हैं वह बहुत अछी नजम लिकते हैं, वह कहा जा सकता है उनको कि मैंने उनको काफी पढ़ा है और मुझे उनका अंदाज पसंद है कहने का इसके इलावा जाहिद इम्रोज है जो नस्री नजम लिखते हैं जादा वो भी बड़े इच्छे शायर है उनका नाम लिया जा सकता है आतिफ तोकीर है वो भी बहुत अच्छा लिखते है चले अच्छी बात है अच्छा एक और बात जहरे इसी हवाले से आपने एक नस्री नजम के शायर का नाम लिया अमूमन ये मुगालता है मेरा ख़याल मुझे तो जादी हैसियत से यही लगता है लेकिन अमूमन ये कहा जाते है कि नस्री नजम वो लो कहते हैं जिने और जादान नहीं आते तो इस हवाले से आप क्या कहें तो हो सकता है कि ऐसा भी हो क्योंकि कुछ ऐसी जो अरूज का जो इल्म है उसको जिन कुटब के जरीए सीखा जाता है वो काफी जो हैं उसके अंदर फार्सी और अर्मी के लफाज होते हैं तो क्योंकि जो हमारा अनफॉर्चनिटली मकॉले का जो एड्यूकेशन सिस्टम है वो आते आते इस लेवल पर आगया है, सथा पर आगया है कि उस सथा पर वो जो हमारा नॉलिज था वो मौजूद नहीं है तो शायद लोगों को मुश्किल होती है लेकिन ये कहना कि उनको आती नहीं है वो इसलिए कहते हैं असमें हर सिन्फ की न कुछ ऐसी पॉसिबिलिटी उसके अंदर मोजूद होती है जो सिर्फ उसी सिन्फ में पूरी हो सकती है याई बोदा दरख्त आजाद नज्म के तोर पर नहीं कही जा सकती जबके बलड का अंसर जो है वो आजाद नज्म जो है उसके जरीए कही जाती है होता ही है कि वजन जो है आपको एक राह पर ली जाता है आप उसी के हिसाब से चलते रहते हैं तो ऐसे शायर मौजूद हैं आपके बस दो बड़ी मिसाल हैं जिनके नाम आपने भी लिए सजीद अवजाल साहब का और मैंने जो नाम लिया है जावेद साब का ये लोग तो असाद्जा हैं तो इन असाद्जा की नजमों से हम सीख सकते हैं कि देखेंगे बात याँ कि नसरी नजमों या आजाए नजमों क्लासिकी निजाम जो है जो हमारी शेरियत का निजाम है उसको समझे बगार आप उर्दू शायरी नहीं कर सकते हैं तो मेरी गुजारिश ऐसे तमाम शोराज से होगी जो आज इस बात पर मुसेर हैं कि वो एक उरिजिनालिटी की तरफ जाएं उरिजिनालिटी की तरफ जाएं अपनी बात कहें लेकिन वो जो हाथ है क्लासी की निजाम का उसको थामे रखें अگर वो थामे रखेंगे तो आपकी जिसको अंग्रेजी में कहते हैं पोटिक असेंट या जिस पे वह मिलती है वो पोटिक असेंट जो है वो नहीं मिलेगा आपको क्योंकि आपका माश्रा जो है आपका जो शेरी जहन है वो एक खास तरीके से उसकी तर्वेत हुई है साल हा साल सदियों से तो यह मामला है अगर आप देखें तो ऐसे जैसे मैंने एक्जामपल दी आपको मिसाल दी कि मुक्तलिक शौरा ऐसे मौजूद है नोजवान ऐसे भी होंगे जिनको नहीं आता होगा तो उनके लिए मेरी पास जो सेजेशन है वो यह कि फ्रांसिस प्रिचेट साहिबा का कि एक किताब है जो आनलाइन अपेलिबल है जो फारुकी साहब की मदद से उन्होंने बनाई थी और उसके अंदर बहूर का निजाम जो है वो अंग्रेजी में समझाया गया है तो अगर आपके पास अर्मी और फार्सी का वो नॉलेज नहीं है जो आपको रोक रहा है अरूज को समझने के लिए तो आप फ्रांसेस पर चैट साहिबा की वेब साइट है युनिविस्टी अफ कलंबिया की उपर उस पे जाएं और उससे सीख लें जबर्दस अच्छा एक सवाल और भी मेरे जहन में आ रहा था कि टेली कम्यूनिकेशन एंजिनियरिंग एक बाकाइदा तोर से जो है वो कहिए कि बिल्कुल ये टेक्निकल फील्ड है वन प्लस टू वाला मामला जिससे आप कहते हैं दूसरी तरफ आपको मसवरी पसंद है यानि आप तस्वीर कशीर जिससे कह लीजिए आप कैन्वस तो पेंट नहीं करते हैं ये बेरहाल कि तस्वीर बनाना वो ये एक आर्ट होता है फिर शायरी है तो कहां एक तरफ तो ये नंबर गेम जिसे हम खुश्क तरीन चीज कहते हैं कहां दूसरी तरफ ये जमालियात का पहलू कैसे इन चीज़ों को मैनेज करते हैं कैसे इन में एतिदाल रखा जाता है य किया आपका लाहारेमल होता है इस हوाले से? और यही creativity जो है आपको बाकी चीजों में भी मिल सकती है चाहे वो तस्वीर खींचना हो अभी मैंने आपको बताया नहीं कि मैं थोड़ा बहुत गिटार भी बजाता हूं तो तस्वीरें भी खींचता हूं यह नहीं वो सारे अनासर जो आप करते हैं भी हम रेडियो पर बात क करता हूं रिकॉर्डिंग करता हूं आडियो वगारा से तो यह नहीं काम मुक्तलिफ हैं creativity है और सीखने के एक अमल है जो सीखना है वो मुझे बहुत पसंद है और जैसे मैंने पहले भी अर्स की कि मेरे ख्याल में ऐसे जहन जो polymath होते हैं वही जहन जो हैं वो इस दुनिया हमारी कौम को अगर आगे बढ़ा सकते हैं तो हमें polymath जहन चाहिए हमें एक line में लगे हुए लोग नहीं चाहिए जबर्दस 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 ये बहुत ही एक अच्छा मेसिज भी हम कह सकते हैं और ये ख्याल भी रजी हैदर सहब कह सकते हैं कि सबसे बहतरी चीज़ यह एक जहन जो है वो जमूत का शिकार नहों और उसे जर्खेज रखने के लिए आप कई मुक्तलिफ जहात में काम कीजिए ताकि अगर कभी एक सिद्न ओफ जाया तो दूसरा हो दूसरे से तीसरा हो प्र पलट कर पहला आ जाया और आप कभी यू कहिए जैसे हमारे बड़े बज़र्ग कहा करते थे कि खाली जहन जो है वो शैतान का घर होता है तो शैतान का घर ना बने आप जो है वो किसी ना किसी तखली की अमल में मसरूफ रहें अब ऐसा है कि बिल्कुल हमारा इंटर्वी अपने अख्तिताम को पहुंच रहा है तो हम ब्यजी हेदर साथ से उनकी एक दू नजमे सुन लेते हैं जो वो अपने शौक से हमें सुनाएंगे जी रजी साथ मेरे पास दो तीन नजमे हैं मैं पहले एक नजमे है तो ये नजमे है इसका नाम है आपने पूछा कि शायरी कैसे होती है तो ये उसके उपर नजम है, इसका नाम है कैसे? तो पेशे खिदमत है, मैंने जिगर की कलोंच से कैसे दुनिया रंगी? मैंने कैसे दो आँखों के अंधे पन को धनक बनाया? कैसे सागर के प्यासे हूंटों पर मैंने नमकी खाबों का सया लुडाया? कैसे एक गुलहरी सर्दी में मेरी महबूबा बन बैठी? कैसे मैंने उसके ठिठरते हाथों में अखरोट थमाए? कैसे मेरे बदन सराए में सूरज ने रैन बसेरा करते मेरे कान में दिन का गम कह डाला? मुझमें पीत के नगमे गाते एक पपीहे ने चुप सा धी? कैसे मैंने अमावस के अंधेर नगर में चांदनी की कूची पकड़ी और एक चांद निया घड़कर आकाश पे रखा? कैसे मैंने अपना बदन एक जंगली कबूतर को चुगवाया और उड़ना सीखा? कैसे मैंने दीवारों के कानों से अलफाज चुराए? कैसे घजल के माँनी तन हाई के बन में जखमी हिरन से सीखे? तेरी खुश्बू की राह तक ते मैंने क्या क्या वहम पकाए? क्या बतला हूँ? क्या बात है, क्या बात है बहुत ही खुबसूरत अंदास के साथ, खुबसूरत अलफाज का मजमुआ है रजी हैदर साथ की शायरी और मैं जरूर आप लोगों को मचफ़ाद दूंगी के काले नहंग पढ़े कितार से सकंबल तो हो गई साथ साथ आपके जखीरे अलफास में बहुत जादा इजादा होगा जी तो अदब सराय अपने अख्तिताम की जाने बरमादवा है अदबी मनजर नामा जाहिर है एक तरीके से तो ये कि हम आपको जरा-जरा सा उसका इशारा दे देते हैं कि कहां क्या हो रहा है कहां क्या नहीं हो रहा है अगर बहरहाल हफते भर जो भी मसरूफयाद रहती है उसके हवाले से एक बाकाईदर रिपोर्ट बनाई जाती है जो अदब सराय में आप तक पहुंचाई जाती है लहाजा सुनते हैं अदबी मनजर नामा अदबी प्रोगाम अदब सराय के मनजर नामे में आपको राशिद नूर खुशामदीद कहता है कराची की अदबी सरगर्बियों के साथ मैं आपके खितमत में हाजिर हूँ सामें कराची की अदबी सरगर्बियों में हम नजर डालते हैं हमें ये कहना पड़ेगा कि अदब को अदब की तरह ही लिया जाए और अदब को तबाशा ना बनाया जाए क्योंकि अदब किसी तौर पर भी गहर संजीदी की का मतहमिल नहीं हो सकता हमारे हाँ शेयर लिखने वाले खूब लिख रहे हैं और हाली में बारगाए अदब के इदनन मुशायरे में मेमान शायर अली जर्यून को सुना गया इन्हें पहले भी हम सुनते रहें अली जर्यून खूब शेयर कहते हैं और नوجवान नसल की खाईश के मताबिक उम्दा कहते हैं लेकिन शेयर अदब के मामलाद कुछ संजीदा हैं जरा इन्हें संजीदगी से भी देखने की जरूरत है डाक्टर पीजादा खासिम डाक्टर शादा वैसानी और महतरमा सभिया सभा की सदरत में मुनक्दा एद्मलन मुशायरा जो पीच वियू कलब में जोराने के बात शुरू हुआ शोरा की खासी तादाद ने शेयर खानी में हिस्सा लिया बारगाए एदब की रुएरवा मारूव शाहरा सबीन सैफ ने झामत के फरायिदम जांदिये शुरूरा में नई नसल के शुरूरा व शाहरात के लावा सीनियर शुरा ने भी कलाम सुनाया जिसमें अली उजर्यून मेमान शायर उमेद नजमी मेमान ने खुसी में शामिल थे अलावाजी शोरा में अख्तर सजीदी, निसार अमद निसार, रिजवाना सजीद रोज, आफ्ताब आलम कुरशी, नाजिया गौस, ताजवर शकील, यासर सजीद सिद्धीगी, हिदायत साहिर, साधिया सिराज, रिहाना ऐसान, मनसूर साहिर, और दूसरे, कई शोरा और शायरात ने अपना कलाब सुनाया, मेरे सामने लंदन में उकीम मारूफ शायरा, नजमा उस्मान का जो सफर नामा है, वो सफर हच पर है, और इसका उन्वान है, किताब दिल, नजमा उस्मान एक अच्छी शायरा और अफसाना नवीस हैं, किताब दिल में उन्होंने जिस अकीदत और जजबे से सशार होकर सफर हच तहरीर किया है, वो काबल जिक्र है, मारूफ नाशिर और शायर खालिश शरीफ कहते हैं, जो उनका फिलेप पर तफसरा है, फिलेप पर लिखते हुए खालिश शरीफ का कहना है, कि सादा और सलीस अंदाज में गुदास दिल के साथ लिखा हुआ, ये सफर नामा खासे की चीज़ है, मेरे सामने घजलियात पर ममनी, अब मैं एक घजल के मजमुए बरहना दूप के हवाले से कुछ बात करना चाहूंगा, ये मजमुए जनाब महबूब साबिर साब का है, बरहना दूप ज के खुद पे ओड़ लिया, उस एक हवा को जो शाकों में छुपके बैटी थी, मेरे चराग ने लहरा के खुद पे ओड़ लिया, अभी खुला ही था बंदे गबा के आँखों को, बरहना धूप ने पिगला के खुद पे ओड़ लिया, एक और घजल की कुछ अशार देखे डर्बी था सहमा हुआ, खुद की जमी धार के साथ, एक कटा सर था जमी पर पड़ा तलवार के साथ, दर्मियाराद भी आ जाती है चुपके से कभी, दूप की दोस्ती कब तक रहे अजजार के साथ, उम्र बर फिर किसी आवास की सूरत न रही, आईना खत्म हुआ, एक ही जनकार के साथ, बरहना दूप के हवाले से, हमारे एहद के मुम्ताश शायर जनाब, इफ्तगार आरिफ, इस किताब के फ्लैप में, अपने तासुरात रकम करते हैं, और फर्माते हैं, कि बरहना दूप, महबूर साबिर का दूसरा शेरी मजमुआ है, इस से पहले, 2012 में, उ अजाब है दिल, शाय होकर एले अदब से दादो तैसीन हासिल कर चुगी है, बहुत खुशी और तमानियत की बात है, कि उनका तकलीकी सफर, रोज बरोज इर्तगा की मनजिलें तै कर रहा है, महबूर साबिर की शायरी, शेरी लोगत पर दस्तरस मजमीन में तनवो, और अस अलग से महसूस होती है, यकीर क्या जानी है कि बरहनादूप की पजीराई के बाद वो और बी सच्चाई, इन हमाग और सरखुशी के साथ अपना तकलीकी सफर जाई रखेंगे, अल्ला पाक सलामत रखेंगे, ये इफ्तगार आजिश साब के बहुत खुशुर तासुरात जो ये बहुत बुनफरीद किताब है बरहनादूप और इसके सरवर्ख पर जो शेर लिखा है, अभी खुला ही था बंदे कबा के आँखों को बरहनादूप ने फिगला के खुच पर और लिया, ये बहुत खुसुरत शेरी बज़वा है, और मैं समचता हूँ के पढ़ने वालों के लिए ये कुछ नए अहंग के साथ, कुछ मुक्तलिफ वजामीन के साथ नजर आएगा और यकिनां पजिराई हासिल करेगा, बहुत शुक्रिया, अच्छा जी तो बस इसके साथ ही मैं आपसे कहूंगी कि एक नजम सुना दीजिए और हम पिर इजादत चाहेंगा मैं आपको एक नजम सुनाता हूँ, इस नजम का नाम है दम आ नहीं रहा, ये एक आजाद नजम है, तो पेशे खिदमत है, दम आ नहीं रहा, नफस नफस खुटन, कदम कदम थकन, जले हुए परासमा से गिर रहे हैं, कबाब हो गए हैं क्या, प्रकाश के सौपन देखते परिंद ठिठर रहे हैं, जम हरीर मुर्दा घर में दो दराज जिस्म, लबों पे फेपडी बंदी हुई, उतर रहा है आँख में सफैद मोतिया, दिलों के सग गली में भौंकते हैं, ढूंडते हैं दामन आशना मुसाफिरों के, सूंगते हैं ठकन से बैठते हैं हार कर, कुरेटी है खाब की चुडेल, कबर से निकालती है दाग दाग धर, खरोचती है रात भर, कबूद जिल्द ये खल फिशार, जिस्म के उजार मरगजार में किसी परिंद की पुकार, दरखत ढह चुके, सभी पशू पखेरू जा चुके, ये आख अखरी परिंदा कौन है, हुमा ये मैं, ये कौन हड्डियां चबा रहा है, दिल का मास खा रहा है, सीना रेगजार, गमों के अंधकार में अटे नगर, ये दिल हैं या हैं रेत में, धंसे हुए खंडर, बाच चुके. रजी हैदर गयाली सहब को आप सुन रहे थे, और उमीद करती हूँ कि आपको आज की गुफ्तू को बहुत पसंद आई होगी, जी तो प्रोग्राम का वक्त अपने अख्तिताम को पहुंचा, अपनी मेजबान, अरू, जहरा को अजासत दीजिए, इस हिदायत के साथ के इन्शालला अगले हफते फिर मुलाकात होगी, इसी रोज, इसी वक्त तब तक के लिए, अल्ला हाफिज, पाकिस्तान, जिन्दाबाद